मेरे पती से थोड़ी कहा सुनी होने के बाद वो मुझे माईके लेने आये थे लेकिन तब कुछ जूटे रिस्तेदारों और कुछ माईके वालों को कहने पर मैं उनके साथ नहीं गई मैं राहूत सेंग आप सभी का हार्दी स्वालत करता हूँ दोस्तों आपका प्यार ऐसे ही बना रहे हम आपके उम्मीद पर खरा उतरेंगे हमारा मकसद सामाजिक आधात्मिक मुद्दों को उठाना है और हमारा उदेश से है जो भी साच होता है उस समाज के सामने लेकिए आना है अगर आपके पास आध्यात्मिक या सामाजिक कोई भी मुद्धा हो, कोई भी भविश्यवानी हो, तो आप हमारे साथ साजा कर सकते हो, हम अपने चैनल पे उस वीडियो को जरूर दिखाएंगे, अगर आपके पास कोई शू जाओ हो, तो हमारे को कमेंट्स बोक्स में जरूर बताना, धन्यवाद दोस्ति उल्टा उनको तब मैंने दहेज की इसमें फसा दिया तब मुझे बड़ा वज़ा आया, कि ये लोग अब कोट के चकर माटते फिरेंगे ये जूटे थे, तो मेरे पती बरी हो गए, दुबारा शाधी भी हो गई पर अब 6 सान हो चुके हैं, और मैं घर में ही बैठी हूँ जो 3,4 लड़के मुझे पसंद करते थे, इसलिए में बहुत इत्रादी थी, वो भी टाइम पास करके चले गए आज सोचती हूँ कि मेरे पती लेने आए, तब ही उनके साथ चली जाती तो एक दो बच्चे होते मेरे सहेलियों की तरह और आज मैं खुश होती अपने पती के साथ दोस्तों, आखिर में यही कहूंगी, छोटी कहा सुनी सब घरों में होती रहती है, पर किसी के भैकावे में आकर कोई बड़ा डिसीजन ना ले साथ कोई नहीं देता, सलाज सब देंगे, आखिर में आपकी जिन्दकी तबा हो जाएगी अगर कहा सुनी हो जाए, तो रिष्टे खतम करने से अच्छा है, कि चार दिन रूट लिया जाए दोस्तों, ये विमारी हमारी समाज की बुरा ही बनती जा रही है, आज कल लोग भैकावे में आकर अपने ही रिष्टे तोड लेते हैं दोस्तों, ऐसे करने से पहले आप सौब बार सोचें, कि आप रिष्टा क्यों तोड़ना जाते हैं, किसी के भैकावे में कोई रिष्टा को न तोड़े